बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास इलेवेंथ का Geography के sample paper के बारे में, ठीक है, जो कि उनका मिड टर्म कह लीजिए या फिर फर्स्ट टर्म कह लीजिए, उसके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं, इसका एक ओवरव्यू ले सकते हैं। नंबर ऑफ पेजेस है 24, सब्जेक्ट कोड है 0 to 9 and marks weightage है 35। और आपकी किसी भी सब्जेक्ट का question paper हो, आपको उसके सामान्य निर्देश ज़रूर पढ़ने हैं, क्योंकि इससे आपको ये पता चल जाता है कि किस खंड में आपको कितने प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए विद आंसर के साथ में मैं आपको बताऊंगा। सेक्शन ए है हमारा, इसमें आपको बताया जा रहा है कि इस खंड में 24 में से किन्हीं 20 प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भूगोल का उद्देश्य धरातल की प्रादेशिक क्षेत्रीय भिन्नता का वर्णन एवं व्याख्या करना है। यह कथन किससे संबंधित है? आपके सामने चार ऑप्शन है। तो ये कथन जो है वो रिचर्ड हॉडसन से संबंधित है। मैंने अपने चैप्टर में बताया था, अपने एमसीक्यू को, एमसीक्यू की जो सीरीज़ चलाई थी, अगर आपने वो देखी है तो आपको ये ज़रूर पता होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्न में से किस ग्रह का घनत्व सबसे अधिक है? तो भैया ये बहुत ही सिंपल सा आंसर है, सबसे अधिक घनत्व किस ग्रह? पृथ्वी का। क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्न में से कौन सी संख्या बुध की आयु को दर्शाती है? जो बुध ग्रह है उसकी आयु को दर्शाती है, वह कौन सी संख्या है? तो वो संख्या है 4600 करोड़ वर्ष, यानी कि ऑप्शन बी राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में से कौन सा पृथ्वी की आंतरिक जानकारी का दूसरा अप्रत्यक्ष स्रोत है? पृथ्वी की जा, आंतरिक जानकारी का दूसरा अप्रत्यक्ष स्रोत पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर है उल्काएं। ठीक है, आंतरिक जानकारी का दूसरा अप्रत्यक्ष स्रोत है उल्काएं। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से किस परत का घनत्व सबसे कम है? ऐसी कौन सी परत है इनमें से जिसका घनत्व सबसे कम है? तो वो है भूपट्टी। ठीक है, question number six, Eurasian plate किस प्रकार की प्लेट का उदाहरण है? तो यूरेशियन जो प्लेट है वो महाद्वीपीय महासागरीय प्लेट का उदाहरण है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत के अनुसार मुख्य प्लेटों की संख्या कितनी है? मुख्य प्लेटें जो है वो कितनी हैं? तो वो सात मुख्य प्लेटें हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट, निम्न में से धरातल पर सबसे पहले कौन सी तरंगें पहुंचती हैं? यानी कि भूकंप के दौरान ऐसी कौन सी तरंगें होती हैं जो धरातल पर सबसे पहले पहुंचती हैं? तो वो होती हैं पी तरंगें। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर नाइन, यदि किसी भूकंप की तीव्रता 8.0 है तो उसे किसके द्वारा मापा जाएगा? आपके सामने ये चार यंत्र हैं, इन चारों में से किसे, किसमें मापा जाएगा ये बताना है। तो इसका ऑप्शन है, राइट ऑप्शन है ए, रिक्टर स्केल पर। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में पृथ्वी की भीतरी भाग से गैसें धरती पर आती हैं? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, इसका राइट आंसर होगा गैस उत्सर्जन। ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन है, निम्न में से कौन सी भूवैज्ञानिक काल माप माप क्रम अवधि सबसे लंबी होती है? तो जो सबसे लंबी अवधि होती है वो होती है इयोन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पेट्रोलॉजी विज्ञान क्या है? तो पेट्रोलॉजी जो विज्ञान है वो शैलों से संबंधित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांशीय विस्तार भारत की संपूर्ण भूमि के विस्तार के संदर्भ में प्रासंगिक है, यानी कि उसके संदर्भ में गलत है, ये बताना है। तो इसका ऑप्शन डी रॉन्ग आंसर हो जाएगा, यानी कि जो ऑप्शन है वो डी सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से किसने भारतीय उपमहाद्वीप को एक अद्वितीय क्षेत्रीय पहचान दी थी? ठीक है, वो कौन था? तो वो था हिमालय। हिमालय ने भारत को एक उपमहाद्वीप के जरिए, मतलब उपमहाद्वीप के स्वरूप में एक अद्वितीय पहचान दी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से कौन सा स्थल क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का है? यानी कि कौन सा स्थान जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का है विश्व में? तो ये तो आप सभी को पता है, सातवां स्थान रखता है। सिक्स है, निम्न में से कौन सी रेखा भारत से होकर गुजरती है? तो वो कौन सी रेखा है? कर्क रेखा। ये भी बहुत ही आसान सा प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से किस राज्य से मानक यामोत्तर रेखा गुजरती है? वो कौन सा राज्य है? तो यहाँ पे झारखंड, तेलंगाना, महाराष्ट्र दिया है, इनमें से वो कोई भी राज्य नहीं है जिसमें से मानक यामोत्तर रेखा गुजरती हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है एटीन, एटीन है, निम्न में से कौन सा पड़ोसी देश स्थल रुद्ध नहीं है? यानी कि जहाँ पे स्थल नहीं है, मालदीव, बांग्लादेश, चीन, तो इनमें से कोई भी नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, गांधी सागर बांध बनाया गया था किस नदी पर, ये बताना है। तो वो नदी है चंबल नदी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा तापी नदी का उद्गम स्थल है? तापी नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है option C, Multai. Question number twenty one, Kerala की सबसे बड़ी नदी का क्या नाम है? तो केरल की सबसे बड़ी जो बड़ी नदी उसका नाम है भरतपुझा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, साबरमती एक प्रसिद्ध नदी है किस राज्य की? तो साबरमती जो है वो गुजरात की सबसे प्रसिद्ध नदी है। ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से किस राज्य में गंगा की जो द्रोणी है वो सबसे छोटी है, ऐसा कौन सा राज्य है? तो वो राज्य है बच्चों उत्तराखंड, जहाँ पे गंगा नदी की द्रोणी जो है वो सबसे छोटी है उत्तराखंड में। Question number twenty four, twenty four कहता है कि सुबनसिरी एक सहायक नदी है, किसकी सहायक नदी है? तो वो है ब्रह्मपुत्र की। तो अभी तक के बच्चों सेक्शन ए के जितने भी प्रश्न हैं आई होप आपको समझ में आए होंगे। ठीक है, अब हम अपने सेक्शन बी की तरफ बढ़ते हैं। सेक्शन बी में सबसे पहले तो इसमें भी चौबीस हैं, चौबीस में से किन्हीं बीस के आपको उत्तर देने हैं और प्रश्न संख्या पच्चीस से उनतीस ये सभी मानचित्र से संबंधित हैं। ठीक है, तो मानचित्र आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे इंगित किया हुआ है। मानचित्र को समझाता हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव देखिए कहाँ पे इंगित किया है, यहाँ पे, ये ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे है। ठीक है, अब ये पूछा जा रहा है कि उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप में सबसे बड़ा भौगोलिक भौगोलिक क्षेत्र वाला देश इनमें से कौन सा है? ठीक है, जो चिन्हित किया गया है तो वो है कनाडा। ठीक है, फिर ट्वेंटी सिक्स आपको बताना है, ये वाला यहाँ पे है। ट्वेंटी सिक्स कहता है कि निम्न में से ऑस्ट्रेलिया में स्थित गर्म मरुस्थल है कौन सा है वो? तो वो है विक्टोरिया। ठीक है, फिर ट्वेंटी सेवन देख लीजिए कहाँ पे है। ट्वेंटी सेवन यहाँ पे दिया गया है अफ्रीका में। ये पूछा जा रहा है निम्न में से कौन सा घास का मैदान अफ्रीका में स्थित है?
तो इसका राइट आंसर होगा वेल्डस, ठीक है। उसके बाद 28 देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ये वाला एरिया पे। और 28 प्रश्न पूछता है, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला दक्षिणी अमेरिका में है? तो वो है एंडीज पर्वत श्रृंखला। 29 कहता है निम्न में से कौन सा एक महासागरीय प्लेट है? अब यहाँ पे ये भी देख लीजिए कहाँ पे इंगित किया हुआ है, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे अमेरिका और अफ्रीका के बीच का एरिया जो है, ठीक है, यहाँ पे पूछा गया है ये कौन सी महासागरीय प्लेट है? तो ये जो है वो प्रशांत महासागरीय प्लेट है, ठीक है। आई होप मैप वाले जितने प्रश्न थे आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए प्रश्न संख्या 30 से 48, इनमें से किसी भी 18 प्रश्नों में से 15 प्रश्नों का उत्तर दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 30 कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन कीजिए। विचार हैं, हमारे सौरमंडल में 8 ग्रह हैं, निहारिका को सौरमंडल का जनक माना जाता है। ये दो कथन हो गए। अब इसमें से सही विकल्प कौन सा होगा वो हमें चुनना है। तो क्वेश्चन नंबर 30 का जो है ऑप्शन सी राइट होगा कि पहला और दूसरा ये दोनों ही कथन सही है। क्वेश्चन नंबर 31, कथन एक है कि पार्थिव ग्रह छोटे होते हैं, ठीक है, पार्थिव ग्रह छोटे होते हैं। दूसरा, ये जनक तारे के बहुत समीप बने होते हैं। तो यहाँ पे जो है वो दोनों कथन सही है, ठीक है, लेकिन व्याख्या इनकी अलग है। कथन तो सही है लेकिन व्याख्या इनकी गलत है, क्योंकि पार्थिव ग्रह छोटे क्यों हैं, अगर ये कथन दो में बताते तो बात कुछ बनती भी, ठीक है, यानी कि व्याख्या भी होती, लेकिन यहाँ पे अलग-अलग बातें कही जा रही हैं, तो दोनों कथन सही हैं। क्वेश्चन नंबर 32, भूकंप के उद्गम केंद्र के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला, वह स्थान जहाँ से ऊर्जा निकलती है, उद्गम केंद्र को अवकेंद्र भी कहा जाता है, ऊर्जा तरंग अलग-अलग दिशाओं में चलती हुई पृथ्वी की सतह तक पहुँचती हैं। तो इसमें पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ही कथन आपके भूकंप के उद्गम केंद्र के बारे में सही हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33, भूकंप के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला कथन है, भूकंप पृथ्वी का कंपन है, सभी प्राकृतिक भूकंप स्थल मंडल में ही आते हैं, भूकंप केवल प्राकृतिक कारणों से ही आते हैं। तो 33 में जो है वो पहला और दूसरा इसका राइट आंसर है, ठीक है, कि आ, ये कंपन भी है और ये स्थल मंडल में भी आते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा युगम सुमेलित नहीं है इनमें से? सिद्धांत है, प्रतिपादक है, ठीक है। अब इसमें से जो सुमेलित नहीं है हमें वो बताना है, तो वो है द बिग स्प्लैट सिद्धांत, सर जेम्स जीन्स, ये इसका रॉन्ग मिलान है, ठीक है, ये इसका सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, निम्न में से कौन सा बहुमूल्य धातु एक प्रकार का नहीं है? ठीक है, तो इसका ऑप्शन है ताम्र। चांदी, प्लेटिनम, स्वर्ण ये सभी तो बहुमूल्य हैं, लेकिन ताम्र कोई ज़्यादा बहुमूल्य धातु नहीं है, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की। थर्टी सिक्स है, निम्न में से कौन महाद्वीपीय विस्थापन के पक्ष का एक इनमें से प्रमाण नहीं है? यानी कि इसमें से जो रॉन्ग आंसर है वो बताना है, तो वो है ऑप्शन नंबर बी, मध्य महासागरीय कटक में साम्य, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में देखिए यहाँ पे कुछ मिलान दिए गए हैं, ठीक है। अब इसमें से मिलान कौन-कौन से सही हैं उसके बारे में हमें चेक करना है। लॉरेशिया उत्तरी भूखंड, पैनिया बेसिकली पेंजिया होना चाहिए था, संपूर्ण पृथ्वी, पैंथालसा जहाँ प्लेट धंसती हैं, परिवेष्टन क्षेत्र यानी कि विशाल महासागर। अब इसमें चार ऑप्शन हैं, इसमें से हमें सही का चूज़ करना है। तो इसका जो सही आंसर बैठेगा वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड का मतलब क्या हो गया कि लॉरेशिया जो है वो उत्तरी भूखंड है, ठीक है। पेंजिया जो है जहाँ प्लेट धंसती है, पेंजिया नहीं सॉरी ये पैनिया है। थर्ड है पैंथालसा जो कि एक विशाल महासागर है और परिवेष्टन क्षेत्र है संपूर्ण पृथ्वी। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, भूकंपीय तरंगों की दशा भिन्नता का अनुमान किसके द्वारा लगाया जाता है? तो ये सिंपल सी बात है, भूकंप लेखी यंत्र के द्वारा इसका पता लगाया जाता है। कोसी नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? कोसी नदी जो है वो किसकी सहायक नदी है? तो वो है गंगा की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्न नदियों की लंबाई को घटते क्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। यानी कि इन चारों नदियों में से किसकी लंबाई कम है, उससे भी कम, फिर उससे भी कम, उस तरह से हमें इसे उस क्रम में लेके आना है। तो किस तरह से लाएंगे? सबसे पहले नर्मदा, ठीक है, फर्स्ट नंबर पे नर्मदा, सेकंड पे महानदी, थर्ड पे तापी एंड फोर्थ पे लूनी।
ठीक है, तो ऑप्शन ए आपका राइट। क्वेश्चन नंबर 41, इसमें से हमें सही विकल्प का चयन करना है। ठीक है, तो सबसे पहले दो कथन है। पहला कथन है दक्षिण भारत की नदियों का बहाव मानसून ऋतु में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। कथन है दक्षिण भारत की नदियों के बहाव की प्रवृत्ति वर्षा द्वारा नियंत्रित होती है। अब इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी कि कथन और कारण, सॉरी कथन एक कथन दो दोनों सही हैं, कथन दो कथन एक की सही व्याख्या भी कर रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 42 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म यानी कि इनमें से कौन सा सही नहीं है, नदी और उद्गम स्थान। तो इसमें से कौन सा सही नहीं है? तो वो है सिंधु नदी। सिंधु नदी पीर पंजाल से नहीं निकलती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 43 है, जो अपवाह, एक सेकेंड, हाँ, जो अपवाह प्रतिरूप पेड़ की शाखाओं के अनुरूप हो उस अपवाह को क्या कहते हैं? तो उस अपवाह को कहते हैं जालीनुमा अपवाह तंत्र। ठीक है, 44, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन इनमें से सत्य नहीं है? किसके बारे में? प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के बारे में। तो वो है option number third, Narmada, Tapi और केन पश्चिम से पूरब की ओर बहती हैं, ये इसका कथन सत्य नहीं है। 45 है, निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? ठीक है, ऐसी कौन सी राज्य की सीमा जो बांग्लादेश से नहीं लगती है? तो वो है सिक्किम की। सिक्किम भारत के पूर्वी पश्चिमी इलाके में काफ़ी, मतलब ये नेपाल की साइड में, भूटान की साइड में पड़ जाता है, और ये पड़ता है बंगाल जो है वो बंगाल की खाड़ी की तरफ। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 46, क्षेत्र के आधार पर भारत, क्षेत्रफल सॉरी, इसके आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? बहुत ही सिंपल सा आंसर पूछ दिया ये, तो ये है राजस्थान। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला, भारत के सबसे पूर्वी व पश्चिमी भागों के समय में लगभग 2 घंटों का अंतर है। दूसरा, उत्तर से दक्षिण तक की वास्तविक दूरी बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है, इसलिए तो यहाँ पे पहला और दूसरा दोनों ही कथन सही है। 2 घंटे का अंदर अंतर जो है वो इसीलिए है ताकि क्योंकि इनके बीच की दूरी काफ़ी ज़्यादा है।
फोर्टी एट, फोर्टी एट में है कॉलम दिए हुए हैं। फर्स्ट में है राज्य यानी कि केंद्र शासित प्रदेश और सेकंड में है राजधानी। तो यहाँ पे अलग-अलग राज्य की राजधानी दी गई है, ये गलत है या सही है, हमें उसका ऑप्शन का चूज़ करना है। तो चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। तो इन चारों में से जो इसका राइट आंसर बैठेगा, ठीक है, वो बैठेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। डी यानी कि एक सेकेंड, हाँ डी का मतलब हो गया, देखिए सबसे पहली है तमिलनाडु, तो तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई, ठीक है। लक्षद्वीप व मिनिकाएँ, इसकी राजधानी है कवारती। सेकंड है ओडिशा, थर्ड है ओडिशा, ओडिशा की भुवनेश्वर और मणिपुर की इम्फाल। तो बहुत ही आसान सा था। अगला देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49। अब बेसिकली ये हमारा सेक्शन सी यहाँ से स्टार्ट हो गया है, जिसमें हम स्रोत आधारित प्रश्न करेंगे। दो प्रश्न होंगे ये स्रोत आधारित, जिसमें कि आपके सब क्वेश्चंस जो हैं वो 10-12 हो जाएंगे। उसके बाद question paper आपका ख़त्म, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप इस स्रोत को पढ़ सकते हैं इजीली, ठीक है। हम्म, बहुत बड़ा दे दिया है बेसिकली यहाँ पे। हम्म, मैं आपको अंडरलाइन भी करके दिखा रहा हूँ और आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। हम सीधा प्रश्न उत्तर की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 है, निम्न में से किसके द्वारा शैलों के रूप में परिवर्तन होता है? वो कौन सा है? तो वो है उपरोक्त सभी, दाब, तापमान और आयतन, इन सभी के द्वारा शैलों में परिवर्तन होता है। 50 है, शैलों में खनिजों का रेखाओं के रूप में व्यवस्थित होना क्या कहलाता है? तो उसे रेखांकन कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 51 है, निम्न में से किसके कारण शैलों के पदार्थों में रासायनिक परिवर्तन एवं पुनः क्रिस्टलीकरण होता है? तो वो होता है ऊष्मीय कायांतरण के द्वारा। किसके द्वारा? ऊष्मीय कायांतरण के द्वारा। 52 है, निम्न में से कौन कायांतरित शैल का एक उदाहरण है? तो वो है उपरोक्त सभी, संगमरमर भी है, क्वार्ट्ज भी है और शिस्ट, ये तीनों ही कायांतरित शैलों के उदाहरण हैं। उसके बाद एक और स्रोत आधारित प्रश्न है आपका, जिसमें आपके तिरपन से छप्पन के मतलब इन चारों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। और स्रोत का जो टॉपिक है वो है भूगोल की शाखाएं, यानी कि चैप्टर वन, इसे पढ़ सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर 53, निम्न में से कौन भूगोल का एक उपागम इनमें से नहीं है? तो वो है ऑप्शन डी, द्वैतवाद। 54, निम्न में से कौन एक प्राकृ-, प्रकृति का एक अनिवार्य अंग है?
तो यहाँ पे हमें बताना है प्रकृति का सबसे अनिवार्य अंग कौन सा है, तो वो है मानव। 55, निम्न में से किस उपागम में एक तथ्य को पूरे विश्व स्तर पर अध्ययन किया जाता है? तो वो उसे कहते हैं क्रमबद्ध उपागम। ठीक है। 56, निम्न में से किसके आधार पर प्रदेश का वर्गीकरण किया जाता है? तो वो है उपरोक्त सभी, प्राकृतिक, निर्दिष्ट व राजनीतिक, इन सभी के आधार पर प्रदेश का वर्गीकरण किया जाता है। उसके बाद आंकड़ों पर आधारित आपके चार प्रश्न हैं, जिसमें से आपको किन्हीं तीन के उत्तर देने हैं। आंकड़े ये हैं आपके। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 57 है, निम्न में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो यहाँ पे भी आप देख लीजिए सबसे बड़ा किसका दिख रहा है आपको, ब्रह्माणी का। ठीक है, तो एक सेकेंड, सॉरी, सबसे बड़ा दिख रहा है आपको पेन्नर का। तो क्वेश्चन नंबर 57 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Option number B. 58 है, निम्न में से कौन सा नदियों के घटते जल ग्रहण क्षेत्र का सही क्रम है? तो वो है ऑप्शन नंबर सी, पेन्नर, ब्रह्माणी, स्वर्णरेखा तथा पालार। 59 है, निम्न में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सबसे छोटा है? तो वो है वैतरणी। कौन सी है? वैतरणी। क्वेश्चन नंबर 60 है, लास्ट है प्रश्न, उपरोक्त नदियों के बहने की दिशा क्या है? उपरोक्त नदियों के बहने की दिशा क्या है? तो वो है पूरब। ठीक है, इस तरह से हमारा ये आखिरी प्रश्न भी खत्म हो गया और इसी तरह से हमारा आज का ये वीडियो भी यहाँ पे ख़त्म होता है। आशा करता हूँ बच्चों आपको आज की ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये question paper अच्छा लगा हो, आपको समझ में आया हो, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।